जय हिंद दोस्तों, ताई दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को फिर से बताने वाले हैं एसएसटी में इकोनॉमिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question. आप सभी को पता होगा दोस्तों, आपका जो सब्जेक्ट है वो है अर्थशास्त्र या अर्थव्यवस्था भी कह सकते हैं, अर्थव्यवस्था, ठीक है, जो कि आप इसको इंग्लिश में कहेंगे इकोनॉमिक्स, ठीक है, क्या कहेंगे, इकोनॉमिक्स, ठीक ना। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर जो है आपको most important objective question chapter wise लेकर आए हैं। अगर आप भी एक कमजोर स्टूडेंट हैं और अभी तक अभी तक एक भी Objective Question नहीं याद किए हैं तो आप लोगों को बता दें दोस्तों, आपका जो फाइनल एग्जाम होने वाला है उसमें जो Objective Question पूछा जाएगा वो Objective Question एनसीईआरटी से रहेगा। ध्यान दीजिए, एनसीईआरटी से आपका 90% ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप एक कमजोर स्टूडेंट हैं और एनसीईआरटी से पूरा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं तो आपका मार्क्स 95% मार्क्स पक्का आएगा, ठीक है, यानी कि आप भी टॉपर बन सकते हैं। तो दोस्तों आ जाइए मेरे साथ, और जो स्टूडेंट पहले से पढ़े हैं ये चैप्टर, तो आप लोगों का साथ ही साथ टेस्ट हो जाएगा और आपका रिवीजन हो जाएगा। समझिएगा एक एक चीज़ को बारीकी से, तो आप लोगों के लिए बेस्ट होगा, क्योंकि आप लोगों के पास केवल पाँच, चार से पाँच महीने हैं और इसी चार से पाँच महीने में आपको पढ़कर टॉपर बनना है। क्या बनना है? टॉपर बनना है, ठीक है ना। तो अगर टॉपर बनना है, अगर आपका सपना है कि अपने माता-पिता का नाम रोशन करें, तो आपको टॉपर बनने के लिए ये सारा चीज़ पढ़ना होगा। आइए दोस्तों, एक एक चीज़ को पढ़ते हैं। जो नए हैं दबा के शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और देखिए किस तरह का Objective Question आपके सामने लेकर आए हैं। और ये वही क्वेश्चन है, इसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और जो एग्जाम 2024 में पूछा जाएगा, ठीक है। तो साथ साथ आपको जवाब देना है। आपका तीसरा चैप्टर है, ठीक है, आपका तीसरा चैप्टर है मुद्रा, बचत एवं साख, ठीक है, ये अध्याय तीन है। आइए क्वेश्चन नंबर एक से श्री गणेश करते हैं, साथ में आप लोग जवाब दीजिएगा, ठीक ना। चलिए, तो आपके सामने क्वेश्चन है कि आधुनिक युग की प्रगति का श्रेय मुद्रा को ही है, यह कथन है। यह कथन किसका है दोस्तों? आपके सामने ऑप्शन दिया गया है और बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मार्शल का। किसका हो जाएगा? मार्शल का। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। साथ साथ आप लोग जवाब दीजिए, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन है, मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? दोस्तों याद रखिएगा, मनुष्य के जीवन में, आर्थिक जीवन में जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो हमारा होता है मुद्रा। क्या होता है? मुद्रा होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए आ जाइए अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। अगर आप भी बिहार बोर्ड से हैं या अदर बोर्ड में अगर आपका ये क्वेश्चन है, यानी आपका बुक है, तो ज़रूर पढ़िए। ये मेरा गारंटी है कि पेपर में ऑब्जेक्टिव जो है, Objective Question इससे बाहर नहीं लड़ेगा, ठीक है। अगर ये कंप्लीट पढ़ के जाते हैं तो 2024 में आपका A to Z objective question सही होगा, ये मेरा दावा है, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, तो बोला है साख का क्या अर्थ है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, साख का जो अर्थ होता है वो हमारा होता है विश्वास रखना और ऋण लौटाने की क्षमता, ऋण लौटाने की क्षमता यानी कि ए बी दोनों हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, ए बी दोनों, ठीक है ना। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, गौर से सुनिए और देखते रहिए, आपको याद हो जाएगा। बिल्कुल भी ऑब्जेक्टिव के लिए और सब्जेक्टिव के लिए टेंशन नहीं लेना है, सारा क्वेश्चन दे देंगे, आप लोग मेरे साथ एग्जाम तक बने रहिए। देखिए यहाँ पर बोला गया है कि निम्न में से कौन सा आधुनिक मुद्रा का एक रूप है। काफी शानदार क्वेश्चन है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा। दोस्तों ये आधुनिक मुद्रा का एक रूप जो होता है ये कौन है, तो आप सभी को याद रखना है, ये है हमारा कागज का नोट। क्या है? कागज का नोट, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है ना। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान जो है भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, तो वो हमारा संस्थान कौन सा है, तो वो हमारा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई, ठीक है, reserve bank of India RBI जिसका नाम है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए, बिल्कुल सही जवाब, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बोला गया है कि निम्न में से कौन सा मुद्रा जो है एक आधुनिक रूप नहीं है। देखिए कौन सा जो है ये आधुनिक रूप नहीं है, आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ना तो इसमें मुद्रा होगा, ना ही जमा होगा, ना ही ड्राफ्ट होगा, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को याद रखना है। डायरेक्ट Objective Question यहाँ से लड़ेगा, आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अगर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो नहीं घबराना है आप लोगों को। सातवां क्वेश्चन का जवाब दीजिए, देखिए मेरे साथ रहिए, एक एक चीज आपको क्लियर कर देंगे, ठीक ना। चलिए बोला गया है यहाँ पर कि प्रारंभिक अवस्था में मनुष्य अपनी आवश्यकता की पूर्ति करते थे। किस तरह से पूर्ति करते थे, क्या करके पूर्ति करते थे, दोस्तों ध्यान दीजिएगा। तो ये जो है वस्तुओं के आदान प्रदान से जो है ये अपना आवश्यकता की पूर्ति करते थे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ है कि एक रुपए का नोट जारी किया जाता है किसके द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ठीक है। अर्थव्यवस्था जो आपका बुक है, ठीक है, जो कि आपका ये आता है आपका एसएसटी यानी कि सोशल साइंस में आपका है ना ये चैप्टर, आप लोगों को पता होगा इकोनॉमिक्स, ठीक ना, जिसको इंग्लिश में इकोनॉमिक्स कहते हैं, हिंदी में अर्थव्यवस्था कहते हैं। तो देखिए एक रुपए का नोट जारी किया जाता है किसके द्वारा, दोस्तों याद रखिएगा ये किया जाता है केंद्रीय सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? केंद्रीय सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों अगर आपका सपना है कुछ करने का, ठीक है, अगर कुछ करना चाहते हैं अपने लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको मेहनत करना होगा, ठीक है। देखिए इस दुनिया में मेहनत के साथ साथ सारा चीज़ आपको करना है, ठीक है। अगर आपका मेहनत जो है ना, ध्यान दीजिए, अगर आपका मेहनत ईमानदारी से सौ परसेंट है तो आप किसी भी क्षेत्र में जाइएगा तो आप वहाँ पर सफल होके आइएगा। ध्यान दीजिए, आप वहाँ पर सफल होके आइएगा, ये मेरा गारंटी है। लेकिन दोस्तों अभी जो ये समय चल रहा है, इस समय में कम स्टूडेंट ही अपने मंजिल की तरफ जाते हैं, इधर उधर भटक जाते हैं, दोस्तों के साथ मस्ती करने में निकल जाते हैं, इधर उधर प्रेम के चक्कर में पड़ जाते हैं। तो दोस्तों ये सब सही नहीं है। ये समय सही लगेगा कब? जब आप एक सक्सेस हो जाइएगा, एक सक्सेस इंसान बन जाइएगा। तो आप सक्सेस के पीछे भागिए, सफलता आपके कदमों में होगी, ठीक है ना। चलिए आप लोग ईमानदारी से पढ़िए, मोटिव होके पढ़िए, ठीक है।
चलिए, आपका जो है सपना आपके माता-पिता से जुड़ा हुआ है। आपके माता-पिता सोच रहे हैं कि मेरे पास जो बच्चे हैं वो कुछ अच्छा करेंगे, तो आप अच्छा अच्छा करके दिखाइए ना, अच्छा करके आपको दिखाना है, ना कि समाज को। आप अच्छा करेंगे तो ही आपके माता-पिता आपके लिए बेस्ट रहेंगे, ठीक है ना। हाँ, तो आइए क्वेश्चन पर चलते हैं, आगे बातें करेंगे। बोला है कि विनिमय का जो है ये सर्वोत्तम माध्यम है। ध्यान दीजिए, विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। तो इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा मुद्रा। क्या है? मुद्रा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जो ये मुद्रा है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य कौन सा है? मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा, ये होता है विनिमय का माध्यम। क्या होता है? विनिमय का माध्यम, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्लियर है ना। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, एक पलक में पूरा क्वेश्चन खत्म, एक एक वीडियो में आपको दो चैप्टर कंप्लीट करेंगे। क्लियर है ना। चलिए, बचत को प्रभावित करने वाला जो है प्रमुख तत्व क्या है? बचत को प्रभावित करने वाला प्रमुख तत्व दोस्तों याद रखिएगा, ये होता है हमारा बचत की क्षमता, बचत की इच्छा और बचत की सुविधाएं, यानी तीनों सही है तो इनमें से तीनों ही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्लियर है ना। आइए क्वेश्चन नंबर बारह में बोला गया है कि मुद्रा के प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला है? मुद्रा के प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला है? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है और बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा बचत का, पूंजी निर्माण का, ऋणों का लेन देन करना, इनमें से तीनों, यानी तीनों सही है तो इनमें से तीनों ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को याद रखना है। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान घूमता है, यह जो है किस अर्थशास्त्री का कथन है? काफी इंपॉर्टेंट वीवीआई ऑब्जेक्टिव है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो बोला गया है कि मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान घूमता है, यह किसका, ये किस अर्थशास्त्री का कथन है? तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा, वो हो जाएगा मार्शल का। किसका हो जाएगा? मार्शल का, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब होगा। देखिए अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, बोला गया कि विनिमय की जो है प्रारंभिक अवस्था का व्यापार किस पर आधारित था? ध्यान दीजिए ये आधारित था दोस्तों वस्तु विनिमय पर। किस पर? वस्तु विनिमय पर, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो, तो मुद्रा की यह परिभाषा किसने दी? देखिए मुद्रा वह है, ध्यान दीजिए, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो, तो मुद्रा की यह जो परिभाषा है किसने दिया? देखिए आपके सामने ऑप्शन दिया गया है और बिल्कुल सही जवाब आपका क्या होगा? तो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा हार्टले विदर्स ने। किसने? हार्टले विदर्स ने, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है ना। आइए आपका अगला चैप्टर है हमारी वित्तीय संस्था, जो कि आपका अध्याय चार है, हमारी वित्तीय संस्थाएँ। अब देखिए यहाँ से 2024 में किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है और आप लोगों को भी साथ में जवाब देना है। बोला गया है कि बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति कौन है? काफी इंपॉर्टेंट है, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए ज्यादा इसलिए नहीं लेकर आए हैं क्योंकि आपको बकवास का क्वेश्चन नहीं देना है, केवल वही क्वेश्चन देना है जो 2024 एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो। तो कम क्वेश्चन है लेकिन ये सारा क्वेश्चन 100% लड़ने वाला है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए और जवाब दीजिए। तो बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति कौन है? याद रखिएगा, ये है हमारे मोहम्मद रहम रहीम यूनुस। कौन है? मोहम्मद, सॉरी एक मिनट, सी हो जाएगा नहीं, ये हो जाएगा ये मोहम्मद यूनुस। क्या हो जाएगा? Mohammad Yunus, option number B हो जाएगा। क्लियर है ना? चलिए अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, गैर संस्थागत वित्त प्रदान करने वाला सबसे लोकप्रिय साधन है। ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा महाजन। क्या हो जाएगा? महाजन, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन बोला गया है कि इनमें से कौन संस्थागत जो है वित्त साधन है। वित्त साधन कौन सा है दोस्तों? याद रखिएगा, वित्त साधन जो होता है हमारा वो होता है व्यवसायिक बैंक। क्या होता है? व्यवसायिक बैंक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, चार नंबर क्वेश्चन है, बोला गया है कि भारत के केंद्रीय बैंक कौन है। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा, ठीक है, ये पूछा जाएगा क्वेश्चन। तो देखिए भारत के केंद्रीय बैंक कौन है, आप लोगों को ध्यान देना है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ था? ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा। देखिए सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ था आपसे ईस्वी पूछ रहा है, तो ये हुआ था आपका 1904 ईस्वी में। ध्यान दीजिएगा 1904 ईस्वी। देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत की वित्तीय राजधानी फाइनेंशियल कैपिटल जो है, फाइनेंशियल कैपिटल किस शहर को कहा गया है? यानी कि भारत की जो है वित्तीय राजधानी किसको, किस शहर को कहा गया है? जल्दी से जवाब दीजिए आप लोग, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। देखिए अगर आप लोग पहले से पढ़े हैं तो आप लोग जवाब दीजिए, ठीक है, इससे आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा काफ़ी शानदार, और आप लोग कभी ऑब्जेक्टिव को नहीं भूलिएगा। तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मुंबई। किसको कहा जाता है वित्तीय राजधानी? मुंबई को, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है कि दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, बिल्कुल सही जवाब होगा भूमि विकास बैंक। क्या हो जाएगा? भूमि विकास बैंक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मुद्रा जो है बाजार की संस्थागत वित्तीय संस्थाओं में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? देखिए महत्वपूर्ण जो है ये आपसे पूछ रहा है, मुद्रा बाजार की संस्थागत वित्तीय संस्थाओं में कौन जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। ध्यान दीजिएगा ये है हमारा व्यावसायिक बैंक। क्या है? व्यावसायिक बैंक, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बोला गया है कि व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? देखिए दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ठीक है। व्यावसायिक बैंक का जो राष्ट्रीयकरण किया गया ये कब किया गया, ध्यान दीजिएगा, ये किया गया था आपका उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। कब किया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को याद रखना है। अगला है कि राज्य में कार्यरत जो है केंद्रीय सहकारी बैंक की संख्या कितनी है? अभी जो कार्यरत है केंद्रीय सहकारी बैंक की संख्या कितनी है, ध्यान दीजिएगा, ये है दोस्तों 25। कितना है? 25 है ये राज्य में जो है कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंक, ठीक है, कितना है? तो ये है आपका 25, ऑप्शन नंबर डी याद रखना है। 11 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, बोल रहा है यहाँ पर कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? काफी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ठीक है, बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? याद रखिएगा ये हुआ था आपका 1935 ईस्वी में। कब हुआ था? 1935 में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? ये भी आपका बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, टिक कर लेना है। देखिए दोस्तों, राष्ट्रीयकृत भारत में जो बैंक है उससे पूछा है कि कितने बैंक हैं, तो ध्यान दीजिए ये है आपका कितना, 19 बैंक है। कितना है? 19 बैंक है, ठीक है, 19 बैंक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई, कब हुई थी दोस्तों? ये भी आपका इंपॉर्टेंट सवाल है। तो ये आपका हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, जवाब दीजिए, किसने कहा, ध्यान दीजिए, किसने कहा बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है? यानी कि अगर बिहार का विकास होगा तो भारत का विकास हो सकता है, ठीक है, बिहार के विकास के बिना भारत का विकास नहीं होगा, ये बात किसने कहा? ध्यान दीजिए, ये बात कहा था दोस्तों doctor A P J Abdul Kalam ji, option number A हो जाएगा। क्लियर है ना? चलिए, तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था और इस तरह से आपका जो है तीसरा और चौथा चैप्टर जो है ये कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। देखिए, आप लोग कुछ नहीं करना है, आप लोग को ऑब्जेक्टिव कैसे याद करना है समझा रहे हैं। ऑब्जेक्टिव के लिए आपको क्या करना है, रेगुलर रिवीजन करना है, यानी जितना भी ऑब्जेक्टिव दे रहे हैं उसको आप याद करते रहिए, ठीक है, याद करते रहिए। जैसे ही आपका याद हो जाएगा तो हमारा अगला क्लास जो है टेस्ट का होने वाला है और उसी में आपको क्वेश्चन बैंक भी होगा, ध्यान दीजिए, उसी में आपका जो है क्वेश्चन बैंक का भी क्वेश्चन पूछा जाएगा जो प्रीवियस ईयर का है। तो ये सारा चीज़ आप लोगों को करना है एग्जाम तक, ठीक ना। तो फिर देखिए आपका रिजल्ट बहुत ही बेहतर आएगा, जितना आप सोचे हैं उससे ज़्यादा आएगा, ठीक ना। चलिए, तो आप लोग रिवीजन करते रहिए, तैयारी में लगे रहिए, मेहनत में कमी नहीं छोड़ना है, ठीक है, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं करना है। जितना भी अभी आपके पास समय है, ये 4 से 5 महीने जो समय है, इसमें आपको मौज मस्ती करना है, लेकिन लिमिट में करना है, ठीक है, तो आप लोगों के लिए बेहतर होगा। क्लियर है ना। चलिए, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप भी स्टडी से रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पर एक्स वाई जेड मोटिवेशनल आपको सर्च करना है, ठीक है, X Y Z motivational fact, और वहाँ पर आपको स्टडी से रिलेटेड एक से एक शानदार वीडियो मिल जाएगा। उसको देखिए, अपने रियल लाइफ में उसको यूज़ कीजिए और कुछ सीखिए वहाँ से, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप भी वहाँ जाइएगा और सीखिएगा। लगभग 17,000 प्लस स्टूडेंट वहाँ पर आ गए हैं, तो कहीं ना कहीं वो कुछ सीख रहे हैं। आप भी जाइए, कुछ सीखिए, बहुत चीज़ आप लोगों को वहाँ पर सीखने को मिलेगा। क्लियर है ना। चलिए दोस्तों, मिलते हैं। कहीं पर भी आप लोगों को प्रॉब्लम हो तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।